हेलो इस्टूडेंट, वेलकम टो इस्टुभम लक्चरर चैनल, तो इस्टूडेंट इस वीडियो में हम क्लास 12 सेकंड फिजिक्स से दो महत्पूर्ण नुमेरकल्स को देखेंगे, वो भी साल्यूसन के साथ, तो इस्टूडेंट ये दोनों नुमेरकल आपके बोर्ड पर इ पूछे जाते हैं, यहाँ पर देखेंगे, दो मार्क लिखा हुआ है, तो वीडियो को लास तक देखिएगा, अगर आप वीडियो तक आही गए हैं, तो इसे बीच में छोड़कर मत जाईएगा, और अगर आप सुभम लेक्चरर चैनल के फैमली मेंबर बनना चाहते हैं, तो इस चैनल को सब्स्ट्राइब करके बेल आइकन को प्रस कर लिजिएगा, ठीक है, चलिए हम देखते हैं एक एक कुईस्टन को, तो सबसे पहला कुईस्टन यह है, जो आपके सामने है, इस कुईस्टन को ध्यान से पढ़िए, जो कुछ दिया गया है, उसको लिखिए, फार्मूरा लगाईए और नुमेर्कल ले जाईए, तो चलिए देखते हैं क्या है, एक रेडियो एक्टिब पदार्थ की अर्धायू 6-93 वर्स है, इसका च्छायांग या च्छायनियत्तांग की ज्याद किजिए, बच्चों इस प्रकार से कुश्टन आपके बोर्ड परि से और अर्धायू दिया गया आपका इस्टुडेंट 6-93 वर्स, 6-93 वर्स दिया गया है, ये बच्चु नाभी के चाप्टर से है, इसलिए जो वर्स है येर काफी ज्यादा दिये गया है, देखे इसका च्छायां की ज्याद की जिए छोटा सा फार्मूला मैं आपको करते हैं, तो फार्मूला सबसे पहले हम लोग यहां पर लगाते हैं, फार्मूला, ठीक है फार्मूला मैं क्या होता है, इस्टुडेंट फार्मूला आपका लाइमडा यानि चैयां किस called 2 होता है, कितना tahu.. 0.69321 ठीक है 31 अपान टी ठीक है अब यहां पर हम लोग वाइलू रखते हैं 0.6931 आएसे ले जने देंगे 0.6931 अपान टी की वाइलू कितनी है इस्टुडेन जो आपकी अर्ध आयूद दी गई है यहां पर देखिए 693 वर्स अब यह simply आप लोग इसे हल कर सकते हैं solve कर सकते हैं कैसे 0.693 आप दिया गया है आपर 6931 दिया गया है तो जब आप इसे student आपस में divide करेंगे cut करेंगे तो आपका जो फाइनली अंसर आएगा वह आएगा 0.001 और वर्स इन वर्स ठीक है यह इन वर्स च्छांग का मात्रक होता है वर्स इन वर्स समझ में आया चोटा सा निमेर कल छोटा सा फार्मूला तो छोटे से समझ में आ गया होगा ठीक है तो यहां पर दिया गया था अर्धायू 693 वर्स लैमडा हमें च्छांग ग्याद करना था यहां पर हमने इससे दोनों को डिवाइड किया तो यहां से जब पॉइंट कटेगा तो आपका क्या होगा वो तो आप लोग जानते होंगे इसको जब आप डिवाइड करेंगे तो इतना आ जाएगा ठीक है ज्यादा लंबा वीडियो को मैं नहीं करना जाता तो उतना तो आप लोग समझी सकते हैं कि डिवाइड करने पर होगा क्या सेकर्ड कुईशन भी लगभग इसी से रिलेटन है लेकिन इसमें कुछ और ग्याद करना है एक शोटा सा फार्मूला मिसमें और सीखेंगे तो सीखता ही हमारा काम है क्योंकि आप इस्टूडेंट है आपको सीख गया है चाहिक लाइमडा ने भी बताया उपर कि जाहिक लाइमडा से डिवाड करते हैं तो लाइमडा डिया गया है स्टूडेंट जीडू दसमलो, 0, 0,1 एक वर्स ठीक है प्रतिवर्स समझ में आ रहा है कुछ भी नहीं है निवर्कल है छोटा सा आगे देखिए यहां पर भी नहीं दिया और खाली डिबार तो फार्मूला लगाते हैं चोटा साओ में भी छोटा सा ही फार्मूला रहेगा चलिए देखे स्था यहां पर टाउ-इ स्कुल्टू होता है वन अपान लेमडा आज ही नोट कर लीजी वन अपान लेमडा चलिलिया रखते हैं मान वन अपा लेंपड़ा कितना है 0.001 ठीक है समझ में आ रहा है जब आपी 0 को कट करेंगे तो यहाँ पर इस्ट्टुडन तीन अंके बाद लगा हुआ था पॉम्ट एक दो तीन तो यहां पर हो जाएगा तीन जिरू उपर बढ़े आएगा समझ में आया बस समझ यह सिंपल सहाय कुछ बीज में आपको नहीं करना टाउच कुल टू आपका आजाएगा सिंपली एक हाजार वर्स समझ में आया यह इसकी आयू है यानि की कौन सी इस्टुटन मैंने भी आपको बताया था और सब्सक्राइब तो फार्मूला भाइस आपको इनको याद कर लिजिए पाहले ने कौन सा फार्मूला लगा था इनको याद कर लिजिए गा 0.6931 के अस्थान पर हम लोग लाग इटू भी रख सकते हैं क्योंकि लाग इटू का मान ही होता है 0.6931 तो इस्टुटन आपको यह वीडियो पसंद आया होगा दोनों निमेरिकल आपके समझ में आ चुके होंगे तो आप लोग कमेंट करके जरूर एक बार बताएगा कि करना चाहूंगा कि अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए चैनल पर नहीं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी वीडियो को सेर कर देजिए थांक्यू स्टुडेंट